हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Realme C21 phone में आप लोग रैम को कैसे इंक्रीज़ कर सकते हो। अगर आपके पास एक Realme C21 phone है और उस फ़ोन में जो है आप लोगों को रैम इंक्रीज़ करने के लिए ऑप्शन दिया गया है, लेकिन आप लोगों को जो है रैम इंक्रीज़ करना नहीं आता है, तो आज के वीडियो में मैं यही बताऊंगा गाइस आप लोगों को। तो इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो रैम को इंक्रीज़ करने के लिए आपको सबसे पहले जो है यहाँ पर सेटिंग में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर एक सर्च का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो इस सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर टाइप करना है गाइस मेमोरी। तो देख सकते हैं गाइस मेमोरी टाइप करते एक ऑप्शन आया है मेमोरी एक्सटेंशन का, ठीक है गाइस। तो अगर आपके फ़ोन में जो है मेमोरी टाइप करने से नहीं आ रहा है तो यहाँ पर आप लोग रैम भी टाइप कर सकते हो। तो दोनों में से किसी एक को टाइप कर लीजिए, आपके फ़ोन में जो है वो ऑप्शन आ जाएगा। तो फिलहाल इस फ़ोन में गाइस मेमोरी टाइप करने से ही आ जाता है मेमोरी एक्सटेंशन का ऑप्शन। तो मेमोरी टाइप करेंगे और यहाँ पर एक मेमोरी एक्सटेंशन का ऑप्शन आएगा, तो इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही देख सकते हैं आपके फ़ोन में जो ये ऑफ होगा, ठीक है गाइस। तो यहाँ पर ऑफ़ करने के लिए भी फ़ोन को रिबूट रिस्टार्ट करना पड़ता है, तो आपके फ़ोन में ऑफ होगा। तो जितना भी रैम आप लोगों को इंक्रीज़ करना है, मान लीजिए 2 GB करना है तो 2 GB पे क्लिक कीजिए, 4 GB करना है तो 4 GB पे क्लिक कर दीजिए, 6 GB करना है तो 6 GB पे क्लिक कर दीजिए। तो जितना भी GB RAM increase करना है आप लोगों को उस पर क्लिक करना है। तो मान लीजिए मैं 2 GB RAM increase करूँगा तो 2 GB पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही नीचे एक रिबूट का ऑप्शन आएगा। तो जब आप लोग रिबूट पे क्लिक कर दोगे ना, आपका जो फ़ोन है वो पावर ऑफ हो जाएगा, लेकिन ऑटोमेटिकली ऑन भी हो जाएगा गाइस। पावर ऑफ होके ऑन हो जाएगा ऑटोमेटिकली। ऑन होने के बाद आपका जो 2 GB RAM है वो इंक्रीज हो जाएगा। एकदम ईजी स्टेप से गाइस आप लोग कर सकते हो। तो ऐसे करके जो आप लोग अपने Realme C21 phone में रैम को इंक्रीज़ कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।